नमस्कार, Daily PCS GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं अभ्यास प्रश्न से। प्रश्न था, इंडिया ग्लोबल फोरम यानी आईजीएफ 2022 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? दुबई व अबू धाबी में, रियाद व अबू धाबी में, दोहा व अबू धाबी में या फिर शारजहां व अबू धाबी में? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, दुबई व अबू धाबी में। हाल ही में भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई में इंडिया ग्लोबल फोरम यानी आईजीएफ 2022 का उद्घाटन किया। इसका आयोजन 12 से 16 दिसंबर तक दुबई व अबू धाबी में किया जा रहा है। अतः विकल्प ए सही है। यह कार्यक्रम भारत, यूएई और दुनिया भर से प्रमुख राजनीतिक, व्यापारिक और सांस्कृतिक हस्तियों को एक साथ लाएगा। इसका उद्देश्य क्षेत्रीय और वैश्विक प्रभाव के लिए दोनों देशों के व्यवसायों और उद्यमियों को एक साथ काम करने के अवसर प्रदान करना है। यह व्यवसायियों और उद्यमियों को द्विपक्षीय स्तर पर बड़े अवसरों का लाभ उठाने में भी सक्षम बनाएगा। इंडिया ग्लोबल फोरम यानी आईजीएफ अंतर्राष्ट्रीय व्यापार और वैश्विक नेताओं के लिए एक एजेंडा सेटिंग फोरम है। यह दुनिया भर में बड़े कॉरपोरेट्स, बहुपक्षीय संस्थानों, राष्ट्रीय सरकारों, स्टार्टअप्स, इनोवेटर्स आदि का एक अद्वितीय नेटवर्क है। इंडिया इंक ग्रुप के संस्थापक प्रोफेसर मनोज लाडवा इसके संस्थापक और अध्यक्ष हैं। आज के सेशन का पहला प्रश्न है, UNICEF का मुख्यालय कहाँ स्थित है? पेरिस, जिनेवा, एम्स्टर्डम या फिर न्यूयॉर्क? इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, न्यूयॉर्क। बीते 11 दिसंबर को UNICEF दिवस मनाया गया। UNICEF का पूरा नाम संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यानी यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस फंड है। मूल रूप से इसे संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय बाल आपातकालीन कोष कहा जाता था। यह संयुक्त राष्ट्र की एक एजेंसी है। यह दुनिया भर में बच्चों को मानवीय और विकासात्मक सहायता प्रदान करने के लिए जिम्मेदार है। UNICEF की स्थापना 1946 में हुई थी और इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है, इसलिए विकल्प डी सही है। यह बच्चों के अधिकारों की रक्षा के लिए 190 से अधिक देशों और क्षेत्रों में काम करती है। अगला प्रश्न है, Sri Aurobindo आश्रम कहाँ स्थित है? अंडमान निकोबार, पुडुचेरी, लक्षद्वीप या फिर केरल? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, पुडुचेरी। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Sri Aurobindo की 150वीं जयंती के उपलक्ष्य में आयोजित एक कार्यक्रम को संबोधित किया। इस अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Sri Aurobindo के सम्मान में एक स्मारक सिक्का और डाक टिकट भी जारी किया। Sri Aurobindo का जन्म 15 अगस्त 1872 को कलकत्ता में हुआ था।
वह एक योगी, दार्शनिक, कवि और भारतीय राष्ट्रवादी थे। उन्होंने आध्यात्मिक विकास के माध्यम से पृथ्वी पर दिव्य जीवन के दर्शन को प्रतिपादित किया। उन्होंने भारत को अंग्रेजों से मुक्त कराने हेतु संघर्ष में भी हिस्सा लिया। पौंडीचेरी या पुडुचेरी में उन्होंने अपने पूरे जीवन को एक पूर्ण और आध्यात्मिक रूप से परिवर्तित करने के उद्देश्य से अपने अभिन्न योग के विकास के लिए समर्पित कर दिया। पौंडीचेरी या पुडुचेरी में उन्होंने आध्यात्मिक साधकों के एक समुदाय की स्थापना की, जिसने वर्ष 1926 में Sri Aurobindo आश्रम के रूप में आकार लिया। 5 दिसंबर 1950 को इनका निधन हो गया। अतः विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री आदि आदर्श ग्राम योजना यानी PMAAGY का उद्देश्य है गांवों का एकीकृत सामाजिक आर्थिक विकास करना, महत्वपूर्ण जनजातीय आबादी वाले गांवों को मॉडल गांवों में रूपांतरित करना, इसमें विकास के आठ क्षेत्रों में प्रमुखता से कमियों को कम करने की परिकल्पना की गई है, या फिर उपर्युक्त सभी। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी। बीते दिनों जनजातीय कार्य मंत्रालय ने 2021-22 से 2025-26 के दौरान कार्यान्वयन के लिए जनजातीय उप योजना के लिए विशेष केंद्रीय सहायता यानी S C A to T double S की मौजूदा योजना को संशोधित किया है। इसका नाम प्रधानमंत्री आदि आदर्श ग्राम योजना यानी PMAAGY रखा गया है। इसका उद्देश्य महत्वपूर्ण जनजातीय आबादी वाले गांवों को मॉडल गांव यानी आदर्श ग्राम में रूपांतरित करना है। साथ ही चयनित गांवों का एकीकृत सामाजिक आर्थिक विकास करना है। यह योजना विकास के आठ क्षेत्रों में प्रमुखता से कमियों को कम करने की परिकल्पना करती है। अतः विकल्प डी सही है। अगला प्रश्न है, कछार लेवी का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? सीमा सुरक्षा बल, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, असम राइफल्स या फिर केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, असम राइफल्स। हाल ही में खादी और ग्रामोद्योग आयोग यानी KVIC ने सरसों के तेल की आपूर्ति के लिए असम राइफल्स के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। असम राइफल्स यानी एआर केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों यानी सीएपीएफ के तहत एक केंद्रीय अर्धसैनिक बल है। यह 1835 में कछार लेवी नामक एक एकल सैन्य बल के रूप में अस्तित्व में आया। इसका गठन पूर्वोत्तर भारत में शांति स्थापित करने के उद्देश्य से किया गया था। अतः विकल्प सी सही है।
इसने असम क्षेत्र को प्रशासन और वाणिज्य के लिए खोलने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। समय के साथ इसे नागरिकों के दाहिने हाथ और सेना के बाएं हाथ के रूप में जाना जाने लगा। इसके वर्तमान महानिदेशक लेफ्टिनेंट जनरल पीसी नायर हैं। बता दें कि केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल यानी सीएपीएफ गृह मंत्रालय के अधिकार के तहत भारत में निम्नलिखित सात सुरक्षा बलों को संदर्भित करता है। असम राइफल्स यानी एआर, सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सीआईएसएफ, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ, भारत तिब्बत सीमा पुलिस यानी आईटीबीपी, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी और सशस्त्र सीमा बल यानी एसएसबी। अगला प्रश्न है, जनवरी 2023 में इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल यानी iisf 2022 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? लखनऊ, विशाखापत्तनम, बेंगलुरु या फिर भोपाल? इसका सही जवाब है option D Bhopal. India international science festival यानी iisf 2022 का आयोजन जनवरी 2023 में भोपाल में किया जाएगा, इसलिए विकल्प डी सही है। वर्ष 2015 में प्रारंभ के बाद से iisf 2022 इसका आठवां संस्करण है। iisf की बात करें तो यह विज्ञान भारती के सहयोग से भारत सरकार के विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय तथा पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय की एक पहल है। यह आयोजन देश और विदेश में लोगों और वैज्ञानिक समुदाय को एक साथ आने, एक साथ काम करने और भारत एवं मानवता की भलाई के लिए विज्ञान के प्रयोग की प्रसन्नता का अनुभव करने का अवसर प्रदान करता है। बता दें कि विज्ञान भारती देश के प्रतिष्ठित वैज्ञानिकों के नेतृत्व में स्वदेशी भावना के साथ एक विज्ञान आंदोलन है। अगला प्रश्न है, वर्तमान में औद्योगिक उत्पादन सूचकांक यानी IIP विनिर्माण क्षेत्र को कितना भारांक प्रदान करता है? सतहत्तर दशमलव छह प्रतिशत, छिहत्तर दशमलव छह प्रतिशत, पिछहत्तर दशमलव छह प्रतिशत या फिर अठहत्तर दशमलव छह प्रतिशत। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए सतहत्तर दशमलव छह प्रतिशत। औद्योगिक उत्पादन सूचकांक यानी IIP को राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय यानी एनएसओ द्वारा औद्योगिक प्रदर्शन एवं विकास के मापन हेतु जारी किया जाता है। औद्योगिक क्षेत्र के निष्पादन का तुलनात्मक अध्ययन करने एवं औद्योगिक क्षेत्र से संबंधित नीति निर्माण के लिए इस सूचकांक का प्रयोग किया जाता है। एनएसओ ने इस सूचकांक के लिए आधार वर्ष में परिवर्तन करते हुए 2004-5 के स्थान पर 2011-12 कर दिया है। वर्तमान में IIP विनिर्माण क्षेत्र को सतहत्तर दशमलव छह प्रतिशत, खनन क्षेत्र को चौदह दशमलव चार प्रतिशत और बिजली क्षेत्र को आठ दशमलव शून्य प्रतिशत भारांक प्रदान करता है। अतः विकल्प ए सही है।
अगला प्रश्न है, एशियाई विकास बैंक यानी ADB की वर्तमान सदस्य संख्या है 67, 65, 68 या फिर 66। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी 68। हाल ही में एशियाई विकास बैंक यानी ADB ने भारत में लॉजिस्टिक क्षेत्र को मजबूत करने के लिए 250 मिलियन डॉलर के नीति आधारित ऋण को मंजूरी दी है। एशियाई विकास बैंक यानी ADB एक क्षेत्रीय विकास बैंक है जिसकी स्थापना वर्ष 1966 में की गई थी। ADB का उद्देश्य एशिया पैसिफिक क्षेत्र में सामाजिक और आर्थिक विकास को बढ़ावा देना है। इसके सदस्य देश 68 हैं, इसलिए विकल्प सी सही है। कुल सदस्यों में से उनचास सदस्य देश एशिया प्रशांत क्षेत्र से हैं, जबकि 19 सदस्य अन्य क्षेत्रों से हैं। भारत ADB का संस्थापक सदस्य है। यह एक समृद्ध, समावेशी, लचीला और टिकाऊ एशिया और प्रशांत क्षेत्र के लिए प्रतिबद्ध है। यह ऋण, तकनीकी सहायता, अनुदान और इक्विटी निवेश प्रदान करके अपने सदस्यों और भागीदारों की सहायता करता है। ADB का मुख्यालय मनीला, फिलीपींस में स्थित है। अगला प्रश्न है, एक राजनीतिक दल को राष्ट्रीय दल माना जाएगा यदि यह पांच या अधिक राज्यों में राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त हो या लोकसभा या राज्यों के विधानसभा चुनावों में चार अलग-अलग राज्यों से कुल वैध मतों के 6% मत प्राप्त करें तथा इसके अतिरिक्त चार लोकसभा सीटों पर जीत दर्ज करें, या यदि उसने कम से कम तीन राज्यों से लोकसभा में कुल सीटों का कम से कम चार प्रतिशत सीटें जीती हों, या फिर उपर्युक्त सभी। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, लोकसभा या राज्यों के विधानसभा चुनावों में चार अलग-अलग राज्यों से कुल वैध मतों के 6% मत प्राप्त करें तथा इसके अतिरिक्त चार लोकसभा सीटों पर जीत दर्ज करें। हाल ही में गुजरात चुनाव के परिणाम के बाद aam aadmi party भारत की नौवीं राष्ट्रीय दल बन गई। उसे कुल वोट का लगभग तेरह प्रतिशत प्राप्त हुआ। राष्ट्रीय दल या नेशनल पार्टी एक क्षेत्रीय दल के विपरीत राष्ट्रव्यापी उपस्थिति होती है, जो केवल एक विशेष राज्य या क्षेत्र तक ही सीमित नहीं है। एक निश्चित कद राष्ट्रीय दल के साथ जुड़ा होता है, लेकिन यह जरूरी नहीं कि उसका बहुत अधिक राष्ट्रीय राजनीतिक प्रभाव हो। चुनाव आयोग की राजनीतिक दल और चुनाव चिन्ह 2019 पुस्तिका के अनुसार एक राजनीतिक दल को राष्ट्रीय दल माना जाएगा यदि यह चार या अधिक राज्यों में राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त हो, लोकसभा या राज्यों के विधानसभा चुनावों में चार अलग-अलग राज्यों से कुल वैध मतों के 6% मत प्राप्त करें तथा इसके अतिरिक्त चार लोकसभा सीटों पर जीत दर्ज करें, या यदि उसने कम से कम तीन राज्यों से लोकसभा में कुल सीटों का कम से कम दो प्रतिशत सीटें जीती हों।
अतः विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न है, हाल ही में Meizotropis pellita यानी पटवा को IUCN की रेड लिस्ट में शामिल किया गया है। यह किस प्रजाति से संबंधित है? कछुआ, औषधीय पौधा, सांप या फिर तितली? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, औषधीय पौधा। हाल ही में हिमालय क्षेत्र में पाई जाने वाली तीन औषधीय पौधों की प्रजातियों को संकटग्रस्त प्रजातियों की IUCN Red List में शामिल किया गया है। इन प्रजातियों में शामिल है Meizotropis pellita या पटवा critically endangered, Fritillaria cirrhosa vulnerable, Dactylorhiza hatagirea endangered. बता दें कि हिमालय औषधीय पौधों का एक समृद्ध भंडार है और उन्नीस सौ अट्ठानवे में किए गए अध्ययनों के अनुसार इस क्षेत्र में ऐसी प्रजातियों की संख्या 1748 है। अंतिम प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत न्यायालयों द्वारा संसद की कार्यवाहियों की जांच करना प्रतिबंधित किया गया है? अनुच्छेद 124, अनुच्छेद 126, अनुच्छेद 128 या फिर अनुच्छेद 122। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, अनुच्छेद 122। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 122 न्यायालयों द्वारा संसद की कार्यवाहियों की जांच न किए जाने से संबंधित है, इसलिए विकल्प डी सही है। इसमें अनुच्छेद 122 एक के अनुसार संसद की किसी कार्यवाही की विधि मान्यता को प्रक्रिया की किसी अभिकथित अनियमितता के आधार पर प्रश्नगत नहीं किया जाएगा। अनुच्छेद 122 दो के अनुसार संसद का कोई अधिकारी या सदस्य जिसमें संविधान द्वारा या इसके अधीन संसद में प्रक्रिया या कार्य संचालन का विनियमन करने की अथवा व्यवस्था बनाए रखने की शक्तियां निहित हैं, उन शक्तियों के अपने द्वारा प्रयोग के विषय में किसी न्यायालय की अधिकारिता के अधीन नहीं होगा। आइए नोट कर लेते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। निम्नलिखित में से किसने दिल्ली में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व किया था? बाल गंगाधर तिलक, अजीत सिंह, सैयद हैदर रजा या फिर लाला लाजपत राय? इसका उत्तर हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर भेजिएगा। अगले सेशन में नए प्रश्नों के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए पढ़ते रहिए एंड स्टे मोटिवेटेड।